हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं PixPaq OG प्रोजेक्टर का 300 Inch Screen Test. दोस्तों PixPaq OG प्रोजेक्टर के रिव्यू वीडियो में आप लोगों से पूछा था क्या आप लोगों को 300 इंच स्क्रीन टेस्ट वीडियो देखना है इस प्रोजेक्टर का। काफी भाइयों ने जो है कमेंट किया था, तो सबसे पहले आप सभी भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने कमेंट किया था, और उन सभी भाइयों का भी बहुत बहुत शुक्रिया जो हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। और जो भी भाई अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, और हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ आपके सवाल या विचार कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं PixPaq OG प्रोजेक्टर का 300 Inch Screen Test. दोस्तों ये जो 300 इंच स्क्रीन आप देख रहे हैं इसकी हाइट लगभग 12 फीट की है और चौड़ाई की बात करें तो 22 फीट से थोड़ा ज्यादा है। स्क्रीन से लेके प्रोजेक्टर का जो डिस्टेंस है लगभग 30 से लेके 32 फीट की डिस्टेंस है और इतने डिस्टेंस में ये 300 इंच स्क्रीन बना देता है। कंडीशन आप देख सकते हैं पूरी तरीके से डार्क नहीं है, मगर हाँ डार्क ही कह सकते हैं। थोड़ी बहुत इन्वायरमेंट में आपको लाइट देखने को मिलेगी। दोस्तों ऐसे इन्वायरमेंट में भी इस प्रोजेक्टर से इतनी बड़ी स्क्रीन में काफी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। ब्राइटनेस, कलर, पिक्चर की क्वालिटी काफी अच्छी है। शार्प इमेज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। टेक्स्ट की विजिबिलिटी काफी अच्छी है। आउटडोर में इतने बड़ी स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पर काफी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जा रहा है। आईपीएल का सीजन चल रहा है तो इतने बड़े स्क्रीन में मैंने आईपीएल मैच भी देखा, काफी अच्छा रिजल्ट, काफी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। बहुत से भाई कमेंट करते हैं कि आउटडोर के लिए एक बढ़िया सा प्रोजेक्टर सजेस्ट कीजिए, तो भाई आउटडोर के लिए ये प्रोजेक्टर काफी जबरदस्त है। 300 इंच स्क्रीन मैंने बनाया हुआ है लगभग 30 से 32 फीट के डिस्टेंस में, और इसमें अभी भी फोकस एडजस्टिंग बाकी है, तो कहीं ना कहीं ये प्रोजेक्टर 350 इंच के आसपास का स्क्रीन इजीली बना सकता है। डिस्टेंस आपका वही 34 से 35 फीट का डिस्टेंस रिक्वायर हो गई, इतना डिस्टेंस मेरे पास में है नहीं। दोस्तों ये प्रोजेक्टर 4K HDR support के साथ में आता है। बहुत सारे HDR content, चाहे आप यूट्यूब या फिर OTT platform के HDR content देखेंगे तो उसमें आपको कॉन्ट्रास्ट रेशियो, ब्लैक की जो लेवल है वो काफी ज्यादा देखने को मिलती है। और इतनी बड़ी स्क्रीन में जब आप देखते हैं तो कहीं ना कहीं HDR content में ब्राइटनेस थोड़ी सी डल लग सकती है। इसका सोल्यूशन यही है दोस्तों कि इतने बड़ी स्क्रीन आप जब बनाते हैं तो आपको HDR को ऑफ कर देना है। इस प्रोजेक्टर में HDR of का ऑप्शन है, मगर प्रोजेक्टर के अंदर के सेटिंग्स में आप अगर HDR को ऑफ करते हैं तो वहां पर जो है उतना अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि Amazon Fire TV Stick जैसे मैं यूज कर रहा हूं, यहाँ पर सेटिंग्स में हम अगर HDR को ऑफ कर देते हैं तो भाई बिना HDR content का इसमें आपको ब्राइटनेस अल्टीमेट देखने को मिलेगा, काफी अच्छा ब्राइटनेस, 4K का सपोर्ट मिलता है। तो यूट्यूब हो या फिर OTT platform का कंटेंट या फिर आईपीएल, भाई 4K में आप देख सकते हैं, 4K support के साथ में आता है। तो आप अगर इस प्रोजेक्टर से मैक्सिमम स्क्रीन साइज 300 इंच, 350 इंच अगर बनाना चाहते हैं तो आप लोगों से यही रिकमेंड करूंगा कि आपका जो भी एक्सटर्नल डिवाइस है उस डिवाइस के सेटिंग्स में जाके आप HDR को ऑफ कीजिए। बाकी प्रोजेक्टर में जो एचडीआर है वो ऑन रहने दीजिए, बिना एचडीआर का भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो भाई जो भी इस प्रोजेक्टर को परचेस करना चाहता है भाई परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ हमारा Promo Code वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस प्रोजेक्टर का रिव्यू वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और हमारे चैनल में भी जाके आप अगर देखेंगे तो PixPaq OG प्रोजेक्टर का रिव्यू वीडियो आपको मिल जाएगा, वहां से जाके आप इस प्रोजेक्टर का रिव्यू वीडियो को देख सकते हैं। इस प्रोजेक्टर को आप मल्टीपर्पज के लिए यूज कर सकते हैं, चाहे आप अपने home entertainment, office presentation, class work या फिर आउटडोर में बड़ी स्क्रीन बना के कंटेंट देखना चाहते हैं। जैसे आईपीएल का सीजन चल रहा है, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ बड़ी स्क्रीन में आईपीएल का मैच देखना चाहते हैं तो डेफिनेटली इस प्रोजेक्टर को आप परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था PixPaq OG प्रोजेक्टर का 300 इंच स्क्रीन टेस्ट, जिसमें ये प्रोजेक्टर काफी अच्छा रिजल्ट, काफी अच्छी ब्राइटनेस, पिक्चर क्वालिटी और कलर्स देखने को मिल जाती है। डेफिनेटली इसे आउटडोर में भी आप बड़े स्क्रीन के लिए यूज कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।
मूवी आज रिलीज होने वाली है Baahubali 2।
Once a leader always a leader. नहीं है कप्तान, ऑफिशियली टॉस करने नहीं जाते हैं, नहीं बताते हैं कि पिच टैकी है, लेकिन, अ, इनके दिलों में रहते हैं। जो दिल में घर कर गया वो कहाँ कहीं और जाने।